नमस्कार दोस्तो एक बार पुनाह स्वागते आपका आपके अपने यूटूब चैनल पर दोस्तो आज के वीडियो में हम सीखेंगे रभी 2022 के जो किसान पंजियन गेहूं और चना के लिए जो पंजियन हमने किये थे और वो पंजियन की रिसिप्ट आपको नहीं प्राप्त ह कोई है और उसकी रिसिप्ट आपको यदि प्राप्त हो गई है और कई गूम गई है तो उसकी रिसिप्ट हम घर बेटे केसे ऑनलाइन डाउनलोड करेंगे उसमें हमें क्या-क्या दस्तावेज लगेंगे संपूर्ण जानकारिय हम आपको आगे वीडियो में स्टेप बाइ मिलते रहे चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं तो दोस्तों यह उपारजन 2022 में जो रभी 2022 के जो पंजियन किये थे और उसकी रिसिप्ट यदि आपको प्राप्त नहीं हुई है और किसी सर्वर एरर के करांड यदि आपको रिसिप्ट नहीं प्राप्त हो रही है या फिर आपको जो रिसिप्ट प्राप्त हुई थी वो कई गूम गई है तो उसकी हम री प्रिंट पुनह प्रिंट कैसे निकालेंगे उसके लिए हमें दोस्तों गूगल पर सबसे पहले यह उपारजन सर्च करना है उसके बाद में जो पहली वाली लिंक हमें धीक रही है यह वाली लिंक पर हमें सिंपल से क्लिक करना है जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो उपारजन मद्यप्रदेश आसन के यह वाले ओफिसल पोर्टल पर आजाएंगे जहां से हमने पंजियन केंदर कियोस्क से जो है रवी 2022-23 के जो चना एम गेहूं फसल के लिए जो पंजियन किये पर आना है यह वाले पोर्टल की लिंक हम हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे जहां से आप डिरेक्ट यह वाली पोर्टल पर आ जाओगे उसके बाद में दोस्तों हमें पंजियन की रिसीप्ट डाउनलोड करना है तो उसके लिए हमें सबसे पहले हैं पर जो 5 option दीख रहे हैं तो simple से किसान की जानकारी यह वाले option पर हमें simple से क्लिक करना है जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से dashboard दिखेगा रभी 2022-23 किसान की जानकारीग तो सबसे पहले दोस्तों यहां पर हमें जीले का चेहन करना है। कौनसे जीले का आपने पंजियन किया था और कौनसे जीले में आप निवास रहते हैं जीले का चेहन करें, जिस भी जिले के आप निवासी हो जिस जिले से आपने पंजियन किया उसको आपको चेंड करना है उसके बाद में दोस्तों किसान कोड मोबाइल नमबर समगर आईडी प्रविष्ट करें यदि आपके पास पंजियन नमबर किसान पंजियन नमबर है तो वो प्रविष्ट करे मोबाइल नमबर है जिस मोबाइल से आपने पंजीन किया था वो मोबाइल नमबर है तो वो मोबाइल नमबर डाले या फिर आपके जो किसान का जो समगर आईडी है वो समगर आईडी यहां पर आपको टाइप करना है उसके बाद में केपचा कोड यहां पर डालना है जो केप मोबाइल नंबर, जीले का नाम, तैसिल का नाम, गाउं का नाम और बेंक, किसान का भुपतान आधार से लिंकखाते में किया जाएगा, इसलिए दोस्तों, यहाँ पर आपका जो बेंक का नाम यहाँ पर आपको नहीं दीखेः गा, उसके बाद में आपका आवेदन पंजीन क से किया था अमने एंपियोन लाइन क्योस्क से कने प्र किया होगा सब्साइबर केपर से किया Saya से क्षेगा से। जिससे और आफ साइबर केपर से क्राकार दीखेगा पंजीं केंद्र दिखेगा उसके दूस्तों आपने जो करते समय आपका जो है यह पंजियन आधार से सत्यापित हो चुका है तो यहां पर दिखेगा आध्यार से सत्यापन क्लिक करना है तो दोस्तों कुछ इस तरीके से हमें डेसबोर्ड दिखेगा खाद्यनागरिक आपूर्तियों मुभुक्ता सरक्षन विभाग रवी फसल के उपाजन हेतु किसान पंजयन परची 2022-23 तो यहां पर सबसे पहले समगर आईडी किसान का व्यक्तिगत जानकरी जिसम बाद में वर्ग आधार नंबर नौमिनी की जानकाई डाली होगी तो यह कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा जब आपने पंजयन किया था पंजयन करते समय जो रिसिप्ट आपको प्राप्त होगी यहां पर प्रिंट पर क्लिक करना है और इसकी प्रिंट निकाल का संबं किसान पंजयन जो है गेहूं और चरने के लिए जो पंजयन हो रहे है उसकी जो रिसिप्ट यदि गुम गई है तो इस तरीके से आपको रिसिप्ट आपको पुना निकालनी रहेगी और यह रिसिप्ट आपको ओनलाइन जो है समगरा आइडी मोबाइल नंबर या जो आधा करने की पूरी कोसिस करेंगे और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अधिक सब्सक्राइब करना शेर करना लाइक करना और हमें सपोर्ट करना तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए के साथ तब तक के लिए जहीं बंदे मात्रम